बहुत इंपोर्टेन है क्योंकि कुछ दिनों से मैं जो मैसेज भी आ रहे थी कि सर फुटिंग पर एक वीडियो बनाओ जिसमें पूरा फुटिंग का स्टार्ट से एंड दक प्रसीजर हो ठीक है तो आज मैं वीडियो लेके आए हूँ जिसमें हम पूरा में बताँगा कि कैसे होगा सबसे पहले देख रहे हुए जैसे यह मेरी एक ग्रिड को नीचे उतार है मतलब वोसी लाइन पे हम उसकी शेटरिंग करेंगे ठीक है एक बार शेटरिंग हो जाए उसके बाद हमारा क्या रहेगा बॉटम जो उसका बॉटम बार इसकी में वीडियो के एंड में आपको दिखाऊंगा भी इसकी स्टील डिटेल पहले आप देख लीजिए मतलब इसका प्रोसीजर रहता कैसे है ठीक है अभी यह हमने यह इसirmiा-पूट त्छे से नें इसकी यहाट है इसके बॉटम जोने के बाद एसके मतलब कव उसका बॉटम का ये यह में num का कवर ठीक है यह किख से पर एंदिเชब करते हैं लेकिन मैक्समें हमारा क्या रहता है फुटिंग मेग JEशा फुटिंग में 75 mm का यी कवर यूज किया है यह हमारा RCC के कवर है कि गवर गया होता है कि ड्राइन में मैंचन होता है कि आपको PVC का कवर ही यूज करने है ठीक है तो उसके बाद यह देख रहे हो और मतलग एक बार हमारी बॉटम जाली होगी उसके बाद एक कॉर्णर पे उन्होंने स्टील ए देखेंगे तो वो बॉटम मैश हिले नहीं है ठीक है यह हो गया अब जो हमने ग्रिड मतलब उतारे थे जो एकस एक्सिस वाई एक्सिस वह हम विद्धी हेलप उप लॉमप उप उनको नीचे उतार लेंगे कि इससे हमारा क्या होगा कि हमारा कॉलम का हमें सेंटर मिल गया क इस से हम इज़ली जो हमारा अगरा चार्सों आर्ण चार्सों ऑट हो द UC रोगय लेंगे ठीक है यहां देखर करके हमारा यह कोलम है 500 बै चार्सों तोका कैंश का तो अभी मैंने मतलब एकस्स मार दी है ठीक है अभी हम जो इसकी वाई एक्सीस ले लहेंगे ठीक है यह बां पर अभी 5X6 की मार्किंग कर रहे हैं यहां ऐसे इदर भी वैसे ही प्लम बाउब चे हम नीचे पॉइंट उतार लेंगे और हमें सेंटर मिल जाएगा कॉलम का यह फुटिंग हमारी इसके नीचे पीसे जाएगा है